हेलो दोस्तों, मैं आशीष कुमार अपने YouTube channel bihar gk tricks में आपका स्वागत करता हूं। आज हम लोग एसपीडी 2023 के बिहार current affairs के अंतर्गत मार्च महीने के सभी current affairs को इस वीडियो में पढ़ेंगे। तो यदि आप लोगों ने अब तक हमारा चैनल bihar gk tricks subscribe नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर ले, साथ ही बेल आइकन को जरूर दबाएं। तो आइए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो आज का पहला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 रिपोर्ट के अनुसार बिहार के किस जिले में किशोर और बुजुर्ग सबसे अधिक हैं? तो बिहार के किस जिले में किशोर और बुजुर्ग सबसे अधिक हैं? तो याद रखेंगे बिहार के गया जिले में किशोर व बुजुर्ग सबसे अधिक हैं। अब अगला प्रश्न है, बिहार में प्रति 10 लाख की आबादी पर सबसे अधिक स्वास्थ्य केंद्र किस जिले में स्थित है? तो इसका सही उत्तर है जमुई जिले में। वहीं दूसरे स्थान पर शेखपुरा जिले में और तीसरे स्थान पर शिवहर जिले में 10 लाख की आबादी पर सबसे अधिक स्वास्थ्य केंद्र अर्थात हॉस्पिटल मौजूद हैं। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, बिहार बजट 2022-23 में राज्य के कितने शहरों को मॉडल टाउन बनाने का लक्ष्य रखा गया है? तो राज्य के 6 शहरों को मॉडल टाउन बनाने का लक्ष्य रखा गया है। तो वे 6 शहरों के क्या-क्या नाम हैं? तो याद रखेंगे मुजफ्फरपुर, बिहार शरीफ, मुंगेर, सुपौल, बोधगया और राजगीर। अब अगला प्रश्न है, 0 से 18 वर्ष के बच्चों की आबादी में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? फिर से 0 से 18 वर्ष की बच्चों की आबादी में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो बिहार का देश में दूसरे स्थान है, जहां 33% जनसंख्या 0 से 18 वर्ष की बच्चों की है। अब अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 रिपोर्ट के अनुसार प्रति व्यक्ति आय के मामले में बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो याद रखेंगे प्रति व्यक्ति आय के मामले में बिहार का पटना जिला जो है प्रथम स्थान पर है, अर्थात यहाँ के प्रति व्यक्ति का आय एक दशमलव तीन एक लाख रुपया है। कितना? एक दशमलव तीन एक लाख, अर्थात एक लाख इकतीस हजार प्रति व्यक्ति आय पटना जिले के निवासी की है। अब अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 रिपोर्ट के अनुसार बिहार की प्रति व्यक्ति आय कितनी है? तो बिहार की प्रति व्यक्ति आय है पचास हजार पाँच सौ पचपन रुपये। कितने? पचास हजार पाँच सौ पचपन रुपये। अब अगला प्रश्न है, बिहार सरकार द्वारा किस वर्ष तक विद्यालयी शिक्षा में शत प्रतिशत सकल नामांकन अनुपात हासिल करने का लक्ष्य रखा गया है? तो इसका सही उत्तर है 2030 तक। कब तक? 2030 तक। अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 रिपोर्ट के अनुसार बिहार में मनरेगा के तहत कितने पौधे लगाए जाएंगे? तो बिहार में मनरेगा के तहत सवा करोड़ पौधे लगाए जाएंगे। कितने? सवा करोड़, अर्थात एक लाख पच्चीस करोड़, सॉरी एक करोड़ पच्चीस लाख। कितने? एक करोड़ पच्चीस लाख पौधे लगाए जाएंगे। किसके तहत? मनरेगा के तहत। अब अगला प्रश्न है, किसे इकतीसवां बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है? तो याद रखेंगे मधु कांकरिया को इकतीसवां बिहारी पुरस्कार 2021 से सम्मानित किया गया है। यह जो है राजस्थान की लेखिका है। वर्ष 2020 का तीसवां बिहारी पुरस्कार मोहन कृष्ण बोहरा को दिया गया था। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में भारत के प्रथम राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद की कौन सी जयंती मनाई गई? तो इसका सही उत्तर है उनसठवीं, अर्थात 59वीं। इनका जन्म अर्थात राजेंद्र प्रसाद का जन्म 3 दिसंबर अठारह सौ चौरासी को सिवान के जीरादेई में हुआ था। अब अगला प्रश्न है, पटना ज्ञान भवन में संपन्न हुए बसोत्सव महिला उद्यमी मेले में किस महिला को महिला उद्यमी का पहला पुरस्कार दिया गया है? तो किस महिला को? तो इसका सही उत्तर है वहीदा अहमद को। किसे? वहीदा अहमद को महिला उद्यमी का पहला पुरस्कार दिया गया है। अब अगला प्रश्न है, 1 मार्च बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की कौन सी जयंती सॉरी जन्मदिन मनाई गई? तो 1 मार्च को इकहत्तरवीं जयंती सॉरी एक इकहत्तरवीं जन्मदिन मनाई गई थी। किसकी? तो मुख्यमंत्री नीतीश कुमार की। मुख्यमंत्री नीतीश कुमार का जन्म पटना जिले के बख्तियारपुर में 1 मार्च उन्नीस सौ इक्यावन को हुआ था। अब अगला प्रश्न है, किस राज्य में किन्नरों की पुलिस में सीधी नियुक्ति की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है बिहार राज्य में।
इसके तहत सिपाही एवं दरोगा की आगामी नियुक्तियों में प्रत्येक 500 पदों पर एक ट्रांसजेंडर को मौका दिया जाएगा। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जिले में जूनियर राज्य स्तरीय कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजन किया गया? तो इसका सही उत्तर है भागलपुर में। किस जिले में? भागलपुर जिले में। अगला प्रश्न है, हाल ही में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार ने किस क्षेत्र को बिहार का उनचालीसवां जिला बनाने की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर है बाढ़ को, जो कि पटना के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। अब अगला प्रश्न है, अब अगला प्रश्न है, 22 मार्च को 110वें बिहार दिवस के अवसर पर सांस्कृतिक महोत्सव के लिए कितने प्रतिभागियों का चयन किया गया? तो इसका सही उत्तर है 100 प्रतिभागियों का चयन किया गया था। अब अगला प्रश्न है, नीति आयोग के द्वारा जारी डेल्टा रैंकिंग में 117 जिलों में बिहार का कौन सा जिला अंठावन से छठी रैंक पर पहुंच गया है? तो कौन सा जिला? तो बिहार का पूर्णिया जिला जो है यह अंठावन से छठी रैंक पर पहुंच गया है। किसमें? तो डेल्टा रैंकिंग में। अगला प्रश्न है, बिहार बजट 2022-23 के अनुसार बक्सर का चौसा पावर प्लांट कितने मेगावाट बिजली का उत्पादन करने में सक्षम होगा? तो इसका सही उत्तर है 1320 मेगावाट। कितना? 1320 मेगावाट। अब अगला प्रश्न है, बिहार के किस कलाकार को सेंटर ग्लास आर्ट बनाने के लिए इंडिया बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज किया गया है? तो इसका सही उत्तर है शुभम वर्मा का। किसका? शुभम वर्मा का, जो कि पटना के निवासी हैं। अगला प्रश्न है, बिहार बजट 2022-23 में सर्वाधिक अर्थात सबसे अधिक किस क्षेत्र को राशि आवंटित की गई? तो इसका सही उत्तर है शिक्षा क्षेत्र को बिहार बजट 2022-23 में सबसे ज़्यादा राशि आवंटित की गई थी। इसमें इस क्षेत्र में उनचालीस हजार एक सौ इक्यानवे करोड़ रुपये, जो कि कुल बजट का सोलह दशमलव पाँच प्रतिशत हिस्सा था। आगे है आर्थिक सर्वेक्षण 2021-22 के अनुसार बिहार में शहरीकरण का स्तर कितने प्रतिशत हो गया? तो बिहार में शहरीकरण का प्रतिशत पंद्रह दशमलव तीन प्रतिशत हो गया है। आगे है पटना जिला में शहरीकरण का स्तर सर्वाधिक है। कितना? तो चौवालीस दशमलव तीन प्रतिशत। वहीं नेक्स्ट पॉइंट है, इसके अलावा अर्थात पटना जिला के अलावा सिर्फ दो जिले मुंगेर और नालंदा में ही शहरीकरण का प्रतिशत 25 प्रतिशत से अधिक है। अगला प्रश्न है, बिहार के तत्कालीन उप मुख्यमंत्री सह वित्त मंत्री तारकिशोर प्रसाद ने वित्त वर्ष 2022-23 के लिए कितने रुपए का आवंटन पेश किया? तो इसका सही उत्तर है दो लाख सैंतीस हजार छः सौ इक्यानवे करोड़ रुपए का। कितना? अर्थात बिहार का बजट इस बार कितना था? तो दो लाख सैंतीस हजार छः सौ इक्यानवे करोड़। अब अगला प्रश्न है, दरभंगा की किस महिला को दिल्ली शिक्षा निदेशालय द्वारा एक्सीलेंस एजुकेशन अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर निशा झा को। किसे? डॉक्टर निशा झा को। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले के संदीप नागर ने 335 यूनिट ब्लड स्टोर बन सॉरी 335 यूनिट ब्लड स्टोर करने का इंडियन बुक ऑफ रिकॉर्ड में नाम दर्ज करवाया है? तो यह बिहार के किस जिले के निवासी हैं? तो यह बिहार के वैशाली जिले के निवासी हैं। अगला प्रश्न है, बिहार की पहली नदी जोड़ो परियोजना के तहत वर्ष 2022 में किन दो नदियों को जोड़ा जाएगा? तो वर्ष 2022 में बूढ़ी गंडक और बागमती को जोड़ा जाएगा। अब अगला प्रश्न है, 8 मार्च 2022 को मनाई गई अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर बिहार विधानसभा में किस महिला विधायक को विधानसभा स्पीकर की जिम्मेदारी दी गई थी? तो इसका सही उत्तर है ज्योति देवी को। किसे? ज्योति देवी को। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले के फल्गु नदी पर रबर डैम के निर्माण की घोषणा की गई? तो बिहार के गया जिले के फल्गु नदी पर रबर डैम के निर्माण की घोषणा की गई है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में जारी किए गए आंकड़ों के अनुसार सभी तरह के अपराध के मामले में बिहार का देश में कौन सा स्थान है? तो सभी तरह के अपराध के मामले में बिहार का देश में 25वां स्थान है। कौन सा स्थान? 25वां। अब अगला प्रश्न है, बिहार बजट 2022-23 के अनुसार बिहार के किस जिले में मेगा स्किल सेंटर बनाई जाएगी? तो इसका सही उत्तर है पटना, नालंदा और दरभंगा जिले में मेगा स्किल सेंटर बनाई जाएगी।
अगला प्रश्न है, बिहार के नए सूचना आयुक्त कौन बने हैं? तो बिहार के नए सूचना आयुक्त फूलचंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण बनाए गए हैं। किन्हें बनाया गया? फूलचंद्र चौधरी और त्रिपुरारी शरण को। अगला प्रश्न है, किसान आंदोलन के जनक स्वामी सहजानंद सरस्वती की कौन सी जयंती मनाई गई है? तो इसका सही उत्तर है एक सौ चौंतीसवीं जयंती। अब अगला प्रश्न है, बिहार आर्थिक सर्वेक्षण रिपोर्ट में मछली उत्पादन पर भी ध्यान केंद्रित किया गया। मछली उत्पादन का संबंध किससे है? तो मछली उत्पादन का संबंध नीली क्रांति से है। किससे? नीली क्रांति से। अगला प्रश्न है, चार मार्च को बिहार के किस प्रसिद्ध साहित्यकार की जयंती मनाई गई है? तो इसका सही उत्तर है फणीश्वर नाथ रेणु की, जिसकी 101वीं जयंती मनाई गई है। इनका जन्म अर्थात फणीश्वर नाथ रेणु का जन्म 4 मार्च 1921 को औराही हिंगना अररिया बिहार में हुआ था। अगला प्रश्न है, हाल ही में बिहार के किस जीआई टैग प्राप्त उत्पाद पर डाक टिकट जारी किया गया है? तो इसका सही उत्तर है मगही पान पर। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, एग्रो और वर्ल्ड जैविक एक्सपो 2022 में किस राज्य के जैविक उत्पादों को विशिष्ट पुरस्कार प्रदान किया गया है? तो इसका सही उत्तर है बिहार राज्य के जैविक उत्पादों को। अगला प्रश्न है, एक आई रिपोर्ट के अनुसार बिहार में प्रधानमंत्री उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण में कुल कितने कनेक्शन बांटे गए? तो उज्ज्वला योजना के दूसरे चरण में कुल सोलह दशमलव एक तीन लाख कनेक्शन बांटे गए थे, जिसमें पहले चरण की शुरुआत में एक मई 2016 को बलिया, उत्तर प्रदेश से शुरू की गई थी, जबकि दूसरे चरण की शुरुआत 10 अगस्त 2021 को महोबा, उत्तर प्रदेश से की गई थी। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार द्वारा श्रमिकों को सुविधा देने के लिए समुद्र पार नियोजन ब्यूरो की स्थापना की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है बिहार राज्य के द्वारा। किस राज्य के द्वारा? बिहार राज्य के द्वारा। अगला प्रश्न है, मोतिहारी की रहने वाली किस गायिका को दिल्ली में राष्ट्रीय शक्ति शिरोमणि सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर नीतू कुमारी नूतन को। किसे? डॉक्टर नीतू कुमारी नूतन। अब अगला प्रश्न है, भोजपुर की किस महिला को अंतर्राष्ट्रीय महिला दिवस पर राष्ट्रपति द्वारा नारी शक्ति पुरस्कार से सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है अनीता गुप्ता को। किसे? अनीता गुप्ता को। अगला प्रश्न है, बिहार सरकार द्वारा देश के कितने शहरों में माइग्रेशन काउंसलिंग सेंटर खोले जाने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर है दस शहरों में। कितने शहरों में? दस शहरों में माइग्रेशन काउंसलिंग सेंटर खोले जाने की घोषणा की गई है। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में राजधानी पटना को स्वच्छ बनाने के लिए कौन सा ऐप लॉन्च किया गया? तो इसका सही उत्तर है क्लीन अप ऐप। कौन सा ऐप? Clean up app. अब अगला प्रश्न है, हाल ही में घोषणा के अनुसार किस राज्य सरकार द्वारा भूमि दस्तावेज की डोर स्टेप डिलीवरी शुरू की जाएगी? तो इसका सही उत्तर है बिहार राज्य। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में समाज सेवी अमित कुमार पासवान को 2022 का भीमराव अंबेडकर राष्ट्रीय पुरस्कार से सम्मानित किया गया। वे बिहार के किस जिले के रहने वाले हैं? तो वे बिहार के नालंदा जिले के रहने वाले हैं। अब अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में राज्य का पहला टेक्सटाइल मैत्री पार्क के निर्माण की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर है पश्चिम चंपारण में। किस जिले में? पश्चिम चंपारण में। अब अगला प्रश्न है, किसके नेतृत्व में विधानसभा पुस्तकालय समिति ने 100 वर्षों के इतिहास में पहली बार प्रतिवेदन अर्थात रिपोर्ट पेश किया है? तो किसके नेतृत्व में? तो इसका सही उत्तर है सुदामा प्रसाद के नेतृत्व में। किसके नेतृत्व में? सुदामा प्रसाद के नेतृत्व में। आगे है, बिहार विधानसभा की स्थापना 7 फरवरी 1921 को हुई थी। कब हुई थी बिहार विधानसभा की स्थापना? तो 7 फरवरी 1921 को। वहीं नेक्स्ट पॉइंट है, वर्ष 2022 में 7 फरवरी को बिहार विधानसभा ने अपनी स्वर्णिम इतिहास के 100 साल पूरे किए हैं। अर्थात बिहार विधानसभा के कितना साल पूरा कर लिया? तो 100 साल। आगे है, बिहार विधानसभा के प्रथम अध्यक्ष राम दयालु सिंह थे। अब आइए चलते हैं अगले प्रश्न पर। तो अगला प्रश्न है, राज्य स्वास्थ्य मंत्री द्वारा 33 तरह की बीमारियों की रियल टाइम मॉनिटरिंग किस पोर्टल पर करने की घोषणा की गई है? तो इसका सही उत्तर है I H I P portal पर। किस पोर्टल पर? I H I P portal पर। अगला प्रश्न है, हाल ही में प्रस्तावित Varanasi Howrah high speed rail corridor Bihar के कितने जिले से होकर गुजरेगी? तो बिहार के कितने जिलों से? तो बिहार के पाँच जिलों से होकर गुजरेगी। कितने जिलों से? पाँच जिलों से। अब अगला प्रश्न है, बिहार सरकार के तत्कालीन भवन निर्माण मंत्री ने विधानसभा में कितने करोड़ रुपए का बजट पेश किया? तो इसका सही उत्तर है चार हजार नौ सौ इकसठ करोड़ रुपए का। अगला प्रश्न है, बिहार दिवस पर किस व्यक्ति को कर्म कौशल सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है चुनचुन कुमार को। किस व्यक्ति को? चुनचुन कुमार को। अगला प्रश्न है, आयुष पद्धति को बढ़ावा देने के लिए केंद्र सरकार ने बिहार में कितने Ayush health and wellness centre खोलने की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर है सात सौ, अर्थात सेवन हंड्रेड। अब अगला प्रश्न है, एक रिपोर्ट के अनुसार देश में तमिलनाडु के बाद कौन मक्के का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है? तो याद रखेंगे तमिलनाडु के बाद दूसरा सबसे बड़ा मक्का उत्पादक राज्य बिहार बन गया है। अब अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिले में स्थित नबीनगर थर्मल पावर प्लांट का सफलतापूर्वक ट्रायल पूरा किया गया है? तो इसका सही उत्तर है औरंगाबाद सॉरी औरंगाबाद जिला में स्थित नबीनगर थर्मल पावर प्लांट का। अब अगला प्रश्न है, नीति आयोग द्वारा जारी आकांक्षी जिला कार्यक्रम के तहत शिक्षा के क्षेत्र में कौन से जिले को दूसरे स्थान मिला है? तो इसका सही उत्तर है औरंगाबाद जिले को। अगला प्रश्न है, राष्ट्रीय राजधानी नई दिल्ली में दिल्ली हाट एवं I N A में कितना दिवसीय बिहार उत्सव संपन्न हुआ? तो इसका सही उत्तर है पंद्रह दिवसीय। अब अगला प्रश्न है, हैदराबाद में आयोजित राष्ट्रीय सम्मान में कौन से एकमात्र बिहार के स्कूल को सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है knowledge Gram international school Patna को।
अब अगला प्रश्न है, कटिहार जिले की कौन सी ट्रांसजेंडर महिला मिस ट्रांस क्वीन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनने वाली भारत की पहली ट्रांसजेंडर बन गई है? तो इसका सही उत्तर है नव्या सिंह। फिर से, कटिहार जिले की कौन सी ट्रांसजेंडर महिला है जिसे मिस ट्रांस क्वीन इंडिया की ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया? तो याद रखेंगे नव्या सिंह को। अगला प्रश्न है, मधुबनी जिला के किस व्यक्ति को अमेरिकी राष्ट्रपति जो बाइडेन ने कोविड 19 रिस्पांस कोऑर्डिनेटर नियुक्त किया है? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर आशीष कुमार झा को। किसे नियुक्त किया? डॉक्टर आशीष कुमार झा को। अब अगला प्रश्न है, बिहार के आरा में गजल संग्रह ख्वाबों के जंजीरा सॉरी ख्वाबों के जजीरा का लोकार्पण हुआ, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक हैं सरफराज असहर। कौन है? सरफराज असहर। अगला प्रश्न है, 22 मार्च को बिहार दिवस के मौके पर किस देश में भारतीय राजदूत अभय कुमार ने अपनी नई पुस्तक the book of Bihar literature की घोषणा की है? तो इसका सही उत्तर है मेडागास्कर। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में चारा घोटाले केस में सजा काट रहे बिहार के किस पूर्व सांसद का निधन हो गया? तो इसका सही उत्तर है आर के राणा का। किसका? आर के राणा का, जो कि खगड़िया के सांसद थे। अगला प्रश्न है, बिहार के सासाराम में अभिनंदन ग्रंथ पुस्तक का लोकार्पण हुआ है, इसके लेखक कौन है? तो इसके लेखक है ब्रह्मेश्वर नाथ तिवारी। कौन है? ब्रह्मेश्वर नाथ तिवारी। अगला प्रश्न है, कर्नाटक के मंगलौर में खेली गई सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप में बिहार को कौन सा स्थान प्राप्त हुआ? तो इसका सही उत्तर है तीसरा स्थान। किसमें? सड़सठवीं सीनियर राष्ट्रीय बॉल बैडमिंटन चैंपियनशिप में। अब अगला प्रश्न है, राजस्व एवं भूमि सुधार विभाग की रिपोर्ट के अनुसार भूमि विवाद को खत्म करने में बिहार का कौन सा जिला पहले स्थान पर है? तो बिहार का मुंगेर जिला जो है पहले स्थान पर, दूसरे स्थान पर शेखपुरा जिला और तीसरे स्थान पर पश्चिम चंपारण जिला है। अगला प्रश्न है, जगदीशपुर के किस शहद सॉरी जगदीशपुर के किस शहीद जवान की मां को गैलेंट्री अवार्ड से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है शहीद चंदन कुमार की मां को। अब अगला प्रश्न है, किस राज्य सरकार के द्वारा औद्योगिक भूमि पर निबंधन व स्टाम्प शुल्क को पूरी तरह से माफ कर दिया गया? तो इसका सही उत्तर है बिहार। किस सरकार के द्वारा? तो बिहार सरकार के द्वारा औद्योगिक भूमि पर निबंधन व स्टाम्प शुल्क पूरी तरह से माफ कर दिया गया है। अब अगला प्रश्न है, 21 मार्च को बिहार के किस भारत रत्न की 106वीं जयंती मनाई गई? तो इसका सही उत्तर है उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की। किसकी? उस्ताद बिस्मिल्लाह खान की। अब अगला प्रश्न है, मधुबनी जिला के किस प्रसिद्ध चिकित्सक को फख्र ए हिंद सम्मान से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है डॉक्टर विनय कारक को। किसे? डॉक्टर विनय कारक को। अब अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिला के उदय प्रताप को बिहार दिवस के अवसर पर उत्कृष्टता सम्मान 2022 से सम्मानित किया गया? तो इसका सही उत्तर है बक्सर जिला के उदय प्रताप को। अब अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिला के सात वर्षीय बच्चा नलिनाक्ष का चयन US kids junior golf world championship 2022 के लिए हुआ? तो इसका सही उत्तर है भागलपुर जिला के सात वर्षीय बच्चा नलिनाक्ष का चयन। अब अगला प्रश्न है, बख्तियारपुर पटना में मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के द्वारा किस स्वतंत्रता सेनानी की मूर्ति पर पुष्पांजलि अर्पित करते समय हमला हुआ? तो इसका सही उत्तर है पंडित शीलभद्र की मूर्ति पर। अब अगला प्रश्न है, हाल ही में कितने तत्वों का खनन शुरू किए जाने की घोषणा की गई? तो हाल ही में बिहार में पांच तत्वों का खनन शुरू किए जाने की घोषणा की गई है। अब अगला प्रश्न है, भारत वन स्थिति रिपोर्ट 2021 के अनुसार वन विस्तारित क्षेत्र में बिहार का कौन सा जिला शीर्ष स्थान पर है, अर्थात प्रथम स्थान पर? तो इसका सही उत्तर है बांका जिला। अगला प्रश्न है, बिहार के किस जिला के मनोहर कुमार को बिहार चेंज मेकर अवार्ड 2022 से सम्मानित किया गया है? तो इसका सही उत्तर है भोजपुर जिला के। तो आज हम लोगों ने पढ़ा मार्च महीने के सभी one liner one liner current affairs. तो आशा करता हूँ आप लोगों को हमारा यह वीडियो पसंद आया हो। यदि आप लोगों को हमारे यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें। फिर मिलते हैं नए मंथ के current affairs के साथ। तो आज के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।